नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए एक नई भर्ती लेकर आ गया हूं, जो कि बिहार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में 2506 पोस्ट के लिए नई वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों, इसमें आपको पोस्ट मिलने वाला है असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर के लिए, इसमें कानूनगो के लिए, अमीन के लिए और क्लर्क के लिए इसमें पोस्ट है। तो दोस्तों, अगर आप भी इसमें फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, पूरा प्रोसेस जानना चाहते हैं कि आपका फॉर्म कब से कब तक अप्लाई होगा, क्या क्वालिफिकेशन है, एज लिमिट क्या रखा गया है, इसमें आपको qualification, age limit, selection process सभी जानकारी आज मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच कीजिएगा। अगर नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों के साथ भी शेयर कर दे, क्योंकि यहाँ पर जो भी जानकारी मिलने वाली है बिल्कुल सही और सटीक। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सभी जानकारी को जानते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए सभी NOTIFICATION चल रहा है, जो कि लेटेस्ट अपडेट में यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि एक मैं NOTIFICATION डाउनलोड करके भी दिखाने वाला हूँ। चलिए इसे डाउनलोड करके हम दिखाता हूँ। दोस्तों देखिए यह NOTIFICATION ओपन होकर आ गया, जो कि अमीन के लिए इसमें 1944 पोस्ट यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से जो भी आप पोस्ट का डिटेल जानना चाहते हैं, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। दोस्तों अप्लाई डेट की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं 27 सितंबर से आपको स्टार्ट हो जाएगा और आप इसमें 21 अक्टूबर 2022 तक ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर सब कुछ दिया गया है। उसके बाद दोस्तों इसमें एप्लीकेशन फ़ी के डिटेल नहीं दिया गया है, यानी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगने वाला है, तो आप घर बैठे मोबाइल से भी इजीली अप्लाई कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। वही दोस्तों एज लिमिट की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं 1 जनवरी 2022 को आपको 18 बरस से दोस्तों यहाँ पर 40 बरस एज होना चाहिए, जो कि मेल फीमेल के लिए यहाँ पर दिया गया है, जो कि 18 से 37 बरस मेल के लिए और फीमेल के लिए दोस्तों 18 से 40 बरस एज रखा गया है। यहाँ पर देख सकते हैं, जो भी आप हैं तो आप एक बार चेक कर लीजिएगा, NOTIFICATION सब कुछ मालूम चल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको पोस्ट डिटेल दिया गया है, जो कि 2506 पोस्ट के लिए, जिसमें यहाँ पर देख सकते हैं असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर के लिए 96 पोस्ट है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन आपको BE BTech degree in civil engineering 2 year experience होना चाहिए। वही दोस्तों कानूनगो के लिए इसमें 240 पोस्ट है, जिसका लिए सेम क्वालिफिकेशन रखा गया है। अमीन के लिए दोस्तों आपको सेम क्वालिफिकेशन है, आपको BTech degree in civil engineering होना चाहिए, आपको किसी भी इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से और अभ्यर्थी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। 1944 पोस्ट मिलने वाला है। वही दोस्तों अगर आप बैचलर डिग्री पास हैं, बीए पास हैं, तो क्लर्क के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, जो कि 226 पोस्ट मिलने वाला है। दोस्तों यह भर्ती जो होने वाली है आपको अनुबंध के आधार पर यानी संविदा के आधार पर इसमें वैकेंसी होने वाली है। तो दोस्तों अगर आपको अप्लाई करना है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, अगर नहीं अप्लाई करना है तो नहीं अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यह आपको गवर्नमेंट और सरकारी गवर्नमेंट के थ्रू यह वैकेंसी आई हुई है। तो दोस्तों और कोई भी जानकारी चाहिए तो हमें comment भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।